Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज शुरू करेंगे एक्सरसाइज 9.2 से question number six. A farmer was having a field in the form of a parallelogram P Q R S. एक किसान के पास एक खेत है जो कि पैरेललोग्राम की शेप का है, P Q R S. She took any point A on R S. उसने आर एस के ऊपर कोई एक पॉइंट ए ले लिया and joined it to point P and Q, और फिर इस पॉइंट ए को उसने पी और क्यू से जोड़ दिया ऐसे, और इसको क्यू से जोड़ दिया। In how many parts the field is divided. तो आप बताइए कि ये जो खेत है ये कितने भागों में बट गया है। आपको दिख रहा होगा एक दो तीन, तो खेत तीन भागों में बट गया है। तो सबसे पहले तो यही आंसर लिख लेते हैं, field is divided into three parts. आगे क्वेश्चन कहता है what are the shapes of these parts. ये जो पार्ट्स बने हैं इनकी शेप क्या है। तो these shapes are triangular, ये ट्रायंगुलर पार्ट ही तो बने हैं। आगे क्वेश्चन कहता है the farmer wants to sow wheat and pulses in equal portions of the field separately, how should she do it. किसान को अलग-अलग बराबर हिस्सों में व्हीट उगाना है और पल्सेस उगाना है, तो वो ऐसा कैसे कर पाएगा। देखिए उसको दो चीजें उगानी है, एक तो व्हीट उगाना है, एक पल्सेस उगानी है यानी दाल, और ये बराबर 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 उगानी है, बराबर मात्रा में बराबर जगह पे उगानी है। तो फील्ड तो यहाँ पे तीन भागों में बटा हुआ है और चीजें उगानी है उससे दो, और वो भी बराबर, तो कैसे हो पाएगा। तो क्वेश्चन पे जरा ध्यान दें। हम देख रहे हैं कि जो ट्राइंगल पी ए क्यू है ये पी क्यू बेस के ऊपर टिका हुआ है और पी क्यू बेस के ऊपर ही P Q R S parallelogram टिका हुआ है। तो थ्योरम के अकॉर्डिंग, रूल के हिसाब से जो ट्राइंगल का एरिया हो जाएगा वो पैरेललोग्राम के एरिया के हाफ के बराबर हो जाएगा। अगर मैं इसे नंबर वन रख देता हूँ ट्राइंगल को ये, तो नंबर वन का जो एरिया है ट्राइंगल नंबर वन का, वो हाफ हो जाएगा पी क्यू आर एस के। अब जब ये आधा टुकड़ा हो गया तो बचे ये जो दो पार्ट्स हैं, अगर मैं इनका टू और थ्री नाम रख देता हूं तो two plus three, triangle two plus three, ये दोनों मिलके बाकी का हाफ हो जाएगा। भाई ये हाफ और ये हाफ मिलके पूरा पी क्यू आर एस। तो या तो इसके अंदर व्हीट उगा लेगा या इन, इन दोनों के अंदर पल्सेस उगा लेगा, या इसके अंदर पल्स उगा लेगा, इन दोनों के अंदर व्हीट उगा लेगा। कहने का मतलब ये है कि हमने इस फील्ड को दो बराबर हिस्सों में कर कर दिखा दिया। अब इसी चीज को आपको लिख के दिखाना है। चलिए शुरू करते हैं। तो triangle P A Q and parallelogram P Q R S lie on the same base, same base है PQ, and between same parallels. Same parallels कौन है? PQ और RS, PQ and RS। तो जब ऐसा होता है कोई ट्रायंगल कोई पैरेललोग्राम सेम बेस पर हो और सेम पैरेलल लाइंस के बीच में हो, तो ट्रायंगल का जो एरिया होता है वो उस पैरेललोग्राम के एरिया का हाफ होता है। तो therefore area of PAQ is equal to half of area of PQRS। ये यहाँ से मेरे को एक चीज़ पता चल गई, मैंने ये दिखा दिया कि ये जो ट्रायंगल नंबर वन है ये PQRS का हाफ है। और मुझे ये दिखाना है कि ये जो दोनों है ना टू और थ्री, ये दोनों मिलके भी PQRS का हाफ है। तो उसके लिए क्या करेंगे, इन दोनों ट्रायंगल्स को मैं ले लूंगा। Now area of SPA plus area of ARQ बराबर होगा पूरे पैरेललोग्राम में से नंबर वन को माइनस करेंगे। भाई पूरे वाले पैरेलल यानी PQRS में से अगर हम ये नंबर वन ट्रायंगल माइनस कर देंगे तो इन दोनों का एरिया आ जाएगा। ऐसे ही लिखेंगे area of PQRS minus area of APQ। अब PQRS को मैं PQRS ही रखूंगा यहां पर, PQRS, और APQ को मैं नंबर वन से APQ की वैल्यू उठा के यहां पर रख दूंगा। APQ क्या है? Half of PQRS, तो ये half of area PQRS। अब यहां PQRS है, यहां हाफ PQRS है। जब पूरे PQRS में से हाफ PQRS minus करेंगे आप तो हाफ ही तो बचेगा, तो इसको सॉल्व करके आ जाएगा half area PQRS। ये नंबर टू। अब नंबर वन और नंबर टू पे आप ध्यान से देखें, जो मैंने आपको यहां बताया ना शुरू में, वही चीज़ हमने यहाँ पे रिजल्ट में निकाल दी कि ये जो बीच वाला ट्राइंगल नंबर वन है ये भी PQRS का हाफ हो गया, और ये जो दो छोटे ट्राइंगल हैं ये दोनों भी मिलकर PQRS के हाफ के बराबर हो गए, यानी एक का एरिया और टू और थ्री दोनों का एरिया बराबर हो गया। अब जब एरिया बराबर हो गया तो बराबर चीज़ें इसमें बोई जा सकती हैं। अब अपना आंसर लिखेंगे हम लैंग्वेज में। The farmer Either sow wheat in APQ, या तो APQ के अंदर वो व्हीट उगा सकता है, and pulses in SPA plus ARQ, और इन दोनों के अंदर वो पल्सेस उगा सकता है, या वो ऐसा भी कर सकता है, इसका उल्टा कर सकता है, और she can sow wheat in इन दोनों के अंदर, या वो व्हीट इन दोनों के अंदर उगा सकता है, S P A plus A R Q and pulses, और पल्सेस उगा सकता है वो इस बड़े वाले ट्रायंगल में इन ए पी क्यू। बस क्वेश्चन खत्म। तो इतना सा ये क्वेश्चन था कि ट्रायंगल तो तीन बन रहे हैं और चीज़ें उसको दो उगानी है, लेकिन हम ये प्रूफ कर देंगे, ये शो कर देंगे कि ये ट्रायंगल बड़ा वाला मिलके इन दोनों छोटे ट्रायंगल्स के एरिया के बराबर है। तो इन दोनों का एरिया इज इक्वल टू इस अकेले का एरिया, तो दो चीज़ों को आपस में बराबर डिवाइड करके इसमें उगाया जा सकता है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।